Hello everyone, welcome to AnubhaSTUDYFacts. आज हम बात करने वाले हैं next one linear important facts की। तो गाइस आज का सेशन हम शुरू करते हैं। सेशन पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। ये EMRS, DSSSB, CTET जैसे एग्जाम्स जहां पर साइंस पूछा जाता है वहां पर आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा। तो फर्स्ट पॉइंट है पैरामीशियम कैसा ऑर्गेनिज्म है, तो एक तो यूनिसेलुलर है, ये याद रखना है, और इसके मूवमेंट में कौन हेल्प करता है, तो सीलिया। फिर बात आती है ब्लड कैसा टिश्यू है, तो ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू है। फिर है ब्लड कॉर्पसल्स के बारे में हमने इससे प्रीवियस वीडियो में बात की थी, अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आप लोग बहुत अच्छे से यहाँ पर बता पा रहे होंगे कि ब्लड कॉर्पसल्स कौन-कौन सी होती हैं। आरबीसीज, लाल रक्त कणिकाएं, डब्ल्यूबीसी, श्वेत रक्त कणिकाएं और प्लेटलेट्स। तो जो आरबीसीज है वो क्या काम करती हैं, ऑक्सीजन कैरी का काम करती हैं, ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करती हैं, मतलब ऑक्सीजन का वहन करती हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर। डब्ल्यूबीसी क्या है, ये हमारे ब्लड के लिए सोल्जर का काम करती हैं, सैनिक का काम करती हैं, और प्लेटलेट्स ब्लड क्लॉटिंग का काम करती हैं। ब्लड क्लॉटिंग के बारे में भी मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, थोड़ा सा और एक बार बता देती हूँ कि जब भी चोट लग जाती है, चोट लगने के बाद दो से तीन मिनट बाद उस जगह पर कवरिंग आ जाती है, तो उससे क्या है, खून जो है बहना बंद हो जाता है। ये किस वजह से होता है, तो प्लेटलेट्स की उपस्थिति के कारण होता है। आर्टरी क्या काम करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमारे हार्ट से जो शरीर के विभिन्न भाग होते हैं, body parts, different different body parts में ये ले जाने का काम करती है। लेकिन यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, एक अपवाद है कि जो पल्मोनरी आर्टरी होती है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब अशुद्ध रक्त जिसमें ऑक्सीजन नहीं होता है, उसको कैरी करती है। फिर बात आती है एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स में कितने चैम्बर होते हैं हार्ट में, तो थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है। लेकिन अब चूंकि बात हुई है रेप्टाइल्स की, तो यहाँ पर एक और एक्सेप्शन है। देखो जो क्या है नॉर्मल चीजें होती है ना, वो सबको पता होता है, तो वो क्वेश्चन में नहीं पूछा जाता है आज के टाइम पर। जो चीजें एक्सेप्शंस हैं, इंपॉर्टेंट है, अलग है, बिल्कुल और चीजों से हटके हैं, उन पर ही क्वेश्चंस बनते हैं। तो क्रोकोडाइल जो है वो एक ऐसा रेप्टाइल है जिसमें क्या है, फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। फिशेस में टू चैम्बर्ड हार्ट होता है। अब ब्लड का जो सर्कुलेशन है वो किस तरीके से होता है, थोड़ा सा यहाँ पर समझना। वैसे अगर आपको और डिटेल में समझना हो तो science full course by AnubhaSTUDYFacts है, आ, मैं उसका क्या करूंगी, लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगी, या तो टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगी या फिर यहाँ पर आई बटन में शेयर कर दूंगी, तो वहां से आप देख सकते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर अगर शॉर्ट में मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले जो ब्लड होता है वो राइट ऑरिकल में आता है, राइट ऑरिकल से राइट वेंट्रिकल में आता है।
राइट वेंट्रिकल से क्या होता है, चूँकि अभी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है तो पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स में जाता है, लंग्स में प्यूरिफिकेशन के लिए जाएगा और लंग्स में जब ब्लड प्योर हो जाएगा तो वहाँ से फिर पल्मोनरी वेन आर्टरी में, जैसे पल्मोनरी आर्टरी अशुद्ध रक्त का वहन करती है, ठीक उसी प्रकार वेन्स जो होती है वो अशुद्ध रक्त का वहन करती है, लेकिन पल्मोनरी वेन ऐसी होती है जो कि प्योर ब्लड को कैरी करती है। लंग्स से पल्मोनरी वेन में आएगा, फिर लेफ्ट ऑरिकल में आएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा और लेफ्ट वेंट्रिकल से different organs of the body में ब्लड सर्कुलेट होगा। इस तरीके से पूरा साइकिल चलता रहता है। फिर बात आती है ग्लूकोज जो है वो क्या O2 की प्रेजेंस में CO2 और H2O में कन्वर्ट हो जाता है। फिर बात आती है ग्लूकोज पायरुवेट में कन्वर्ट होता है, कहां पर? साइटोप्लाज्म में। अगर आपने प्रीवियस सेशंस देखे होंगे तो आपको पता होगा ये प्रोसेस कौन सी है, ग्लाइकोलिसिस, ठीक है। फिर पायरुवेट से क्या है, फर्मेंटेशन की प्रोसेस होती है। फर्मेंटेशन की जो प्रोसेस है मतलब किण्वन, वो ईस्ट की प्रेजेंस में होती है और ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, CO2 plus ethanol में। ये एनारोबिक रेस्पिरेशन है। एनारोबिक मतलब अवायवीय श्वसन। ये जो सेशन है मैं बायलिंगुअल लेने की पूरी कोशिश करूँगी ताकि दोनों मीडियम स्टूडेंट्स को अच्छे से समझ में आ पाए। फिर पायरुवेट ही अगर प्रेजेंस ऑफ O2 और माइटोकॉन्ड्रिया में होता है तो ये CO2 और वाटर में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन अगर फर्मेंटेशन की प्रोसेस हो रही है, एनारोबिक रेस्पिरेशन हो रहा है, तो ये कहां पर कन्वर्ट होगा, CO2 plus ethanol में। ये याद रखना है। CO2 कहां पर यूज होता है तो मैंने आपको बताया था, कंफ्यूज नहीं होना है। क्या होता है, हम O2 को अपने माइंड में रख लेते हैं कि भाई O2 हमारे लिए जरूरी है, बट जो CO2 है, CO2 is uses for the process of photosynthesis. Terrestrial animals जो होते हैं ये भी हमने प्रीवियस सेशंस में डिस्कस किए हैं। आप ऑलमोस्ट 10 सेशन देखिए, आपको खुद से अंतर समझ आ जाएगा गाइस कि कितना सारा अंतर, मतलब चीजें वही है, घुमा फिरा कर किस तरीके से एग्जाम में पूछी जाती है, किस तरीके का पैटर्न रहता है। आप कम से कम 10 सेशन अटेंड करो और फिर बायोलॉजी सेक्शन से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स में जो ब्रीथ होती है वो किसके थ्रू होती है, एटमॉस्फेरिक O2, ठीक है। फिर उसके बाद है एक्वाटिक एनिमल में जो ब्रीथ होगी वो डिसॉल्व इन वाटर होगी और ब्रीथिंग रेट एक्वाटिक एनिमल की ज्यादा होती है in comparison to terrestrial animal. Next है increase in the concentration of carbon dioxide in the air, the process is known as global warming. Burning of coal and diesel releases, जो कोल और डीजल बर्न होते हैं तो ये क्या पैदा करते हैं, तो सल्फर डाइऑक्साइड उत्पन्न करते हैं। Oxide of sulphur and nitrogen dissolve in rain water, तो ये क्या हो जाता है, अम्ल वर्षा, एसिड रेन। याद रखना है सल्फर और नाइट्रोजन जब डिसॉल्व हो जाते हैं रेन वाटर में तो ये क्या बन जाते हैं, एसिड रेन बन जाती है।
एंटी वॉन ल्यूवेनहॉक ने फ्री लिविंग सेल के बारे में डिस्कवर किया था। सेल क्या है? हमारी फंडामेंटल एंड स्ट्रक्चरल यूनिट है, मतलब संरचनात्मक कार्यात्मक इकाई है हमारे जीवन की। रुडोल्फ विर्चो के बारे में अगर हम बात करते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है रुडोल्फ विर्चो से रिलेटेड, तो ओमिनिस सेलुला ए सेलुले मतलब new cells formed from pre existing one. फिर बात आती है राइबोसोम जो होते हैं वो नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल होते हैं, मतलब यहाँ पर कोई कवरिंग नहीं पाई जाती राइबोसोम में। And ribosome is the site of protein synthesis. Protein संश्लेषण का काम कहाँ होता है? राइबोसोम में। नेक्स्ट बात आती है centriole helps in cell division. Smallest अगर हम स्मॉलेस्ट uh, कौन है यहाँ पर? माइकोप्लाज्मा है। सबसे छोटी सेल की अगर हम बात करते हैं या सबसे छोटे ऑर्गेनिज्म की अगर हम बात करते हैं तो क्या है? Mycoplasma. Plant cell have plastid and animal cells have centrioles. ठीक है, एनिमल सेल में प्लास्टिड नहीं होगा और प्लांट सेल में सेंट्रियोल्स नहीं होंगे। सेल मेम्ब्रेन किससे मिलकर बनी होती है? मोस्ट रिपीटेटिव क्वेश्चन है लिपिड एंड प्रोटीन, जिसे हम कंबाइन करके लाइपोप्रोटीन बोलते हैं। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसके द्वारा दिया गया? तो सिंगर एंड निकोलसन के द्वारा दिया गया। Middle lamella is made up of calcium pectate. ये बहुत रिट्रो क्वेश्चन है, इतना फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है कि middle lamella is made up of calcium pectate. Plasmodesmata connects the cytoplasm of neighbouring cells. Golgi body की अगर हम बात करते हैं तो Golgi body glycoprotein and glycolipid की बनी होती है। फिर उसके बाद vacuoles bound by a single membrane called tonoplast, ये भी पूछा गया है वैक्यूल वाला क्वेश्चन भी। राइबोसोम ऑफ क्लोरोप्लास्ट अगर हम बात करें तो सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम पाया जाएगा। और आज के लिए लास्ट अगर हम साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम की बात करते हैं तो एट्टी एस राइबोसोम होता है। तो गाइज आज का सेशन यहाँ पर कंप्लीट हुआ है। होप आपको ये सेशन पसंद आया। पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। बेल आइकन से जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाएगा। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। और अगर आप डिटेल में थ्योरी पढ़ना चाहते हैं बायोलॉजी से रिलेटेड तो science full course by AnubhaSTUDYFacts एक प्लेलिस्ट है, अलग से मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और आई बटन में भी, टेलीग्राम पर भी, तो एक बार आप उसको जरूर देख लें, वहां से बहुत सारे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। और वन लीनियर फैक्ट्स इसीलिए दिए गए हैं क्योंकि वो वहां पर पंद्रह सोलह वीडियो वहां पर अपलोडेड हैं। अब वन लीनियर फैक्ट्स एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वन लीनियर फैक्ट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, पढ़ने में भी बहुत ज्यादा हेल्प मिलती है और टाइम भी कम वेस्ट होता है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं guys, thanks for watching this video.